Hello, what's up guys, my name is Pinot Badu Thappa and today in this video we will see the best setting for Sublime Text Editor in Hindi in 2020. So let's start guys, let's start. I want to tell you guys, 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 because I want to tell you guys, my personal favorite setting, which I have done with Sublime Text Editor. Yes, guys, this is the first thing I want to tell you guys, why don't we have the default setting with Sublime Text Editor, which I want to tell you guys. Guys, I want to tell you guys, and a simple line, I want to tell you guys, that is, the other thing we get happy with that, we don't call it that way. Yes, guys, if we get something like this, we get happy with that, then guys, the other thing is perfect, the other thing is productivity, it will increase. So it's the same guys, what are the programmers of the most, what do you do the coding, right? Where do you do coding? Guys, it's a hard one of people with notepads. They use their favorite editor right, I mean, they use it. So I do it mostly Sublime Text Editor, एड बिलिव में गाइस में ने जो सेटिंग सेट किया है अपने सब्लाइम टेक्स एडिटर के लिए आप लोगों को बहुत पसंद आने वाला क्यूंकि इस एक वीडियो में हम सिर्फ सेटिंग कहने प्याइस में बाता हो देखिए सबसे पहले तो फॉंट कौन सा यूज करन तो आज इस वीडियो में मैं आपको इसको हाइड कैसे करना है सौटकर्स वह भी मैं आपको बताने आलों एंड बिलिव में आपको बहुत ज्यादा माज आने वाला है ठीक है एक और चीस बतना चाहूंगा कि अगर आपने अपना खुद का प्रस्टनल सेटिंग कर रखा है सब्लाम टेक्स एडिटर में तो कैस नीचे कमेंट आउट जरू कीजिए इससे होगा यह कि मेरा जो प्रस्टनल फैब्रेट है वो तो मैं बताने वाला हूं और आपका जो प्रस्टनल फैब्रेट हो नीचे कमेंट कर दीजए ताकि जो भी वीवर्स हो उनके पास मुल्टि स्क्रीन पर आचुका हूं तो सबसे बहुत करता हूं सब्लाम पर जाता हूं और सब्लाम टेक्स एडिटर को कर रहा हूं ओपन और तो आप देख सकते हो कि मेरा जो कुछ इस तरीके से दिखाए देता है जो कि बहुत ऑसम है राइट आपने जस्ट नोटिस किया मैंने एलिए देख सेते हो जो भी कर में लिए को लेट से रडे ऐंड बूम आज आप देख सेते हो मुझे रड दिखा दै अगर लेट सब्सक्राइब कर दो कौन कौन से प्लाग इंस कौन से से इंडिज कमपलिट आज मैं आपको सिर्फ इस एक वीडियो में बतान आपने आलो कि मुझे दिखाई दे रहा है package control and I know आप में से बहुत हो को जब first time install करते हैं आप लोगों को यह दिखता ही नहीं तो आप लोगों का पहला comment यह रहता है यार मुझे तो package control दीखी नहीं रहा है text 3 लिखना है basically कुई कि अभी तीसरा वर्जन चल रहा है and यहां पर बहुत क्लिरी देख सकते हूँ we have the www.sublime.txt.com right simply यहां पर आपको जाना है and best part is कि जाहे आप Linux चाहे आप OS Mac and then Windows कहीं पर आप इसका उसकार सकते हो better go with अगर आप Windows शूस करें तो Windows 64 bit आपको यहां पर क्लिक कर देना and आपका यह install हो जाएगा I mean download हो जाएगा then आप वहां से simply इसको कर लिजिएगा install all right guys so this is how we install our sublime text editor fair enough all right now this second most asked question यह कि package control हमें देखी नहीं रहा है तो हम install कैसे करेंगे plugins को right guys एकदम valid एकदम perfect question है क्योंकि by default जब आप sublime text editor को करते हो install तो वह हमें नहीं मिलता हमें इसको enable करना पड़ता है इसे active करना पड़ता है इसके लिए किया करना आपको जाना पड़ेगा tools पे and यहां पर बहुत किलिए देख सकते हो we have this command palette ठीक है चाहे तो आप यहां पे packages पे भी देख सकते हो लिकिन but best part है आपको जाना होगा command palette पे and here you have to write and s-t-a-l यहां पर आप देख सकते हो guys package control आपने देखा install आपको लिखना यहां पर दिखरा होगा आपको package control simply आपको इस पर कर देना है click this is it guys once आपने tools command palette and then package control पर किया click ठीक है आपको click कर देना हाला कि मैं तो already install करी चुका था and boom guys आपका package control इंस्टॉल हो चुका है now just to get read from वो जो भी यह awesome दूसरा आप मैंने कौन सा theme यूज किया है ठीक है तू दिखे मैं यहां पर चलता हूँ आप देख सकते हो मुझे theme दिखाई दे रहा है the moment मैं अगर theme पर click करता तो guys आप देख सकते हो I am using material-theme-darker.sublime-theme and the best part पता है guys क्या है इसको आपको कहीं से download या plugins कुछ करने की आपको क्या करना है simply preferences पर जाना है package control पर जाना है we have to write install package जी हां guys आपको लिखना है install package पर simply click कर देना है and here you have to write material-theme तो simply guys आपको उस package को install कर देना है ठीक है मैं आपको बता तो दिखे मैं अब भी करके बता तो अभी let's say assume guys कि आपने कुछ install के एंदेन आप उसको remove करना चाहते हो so यहाँ पर मैं जाता हूँ remove package पर अभी जो मैंने theme उसकर रहा है that is your material theme this is it guys here आप देख सकते हूँ बहुत कि से दिख रहा होता है right अभी मैं क्या करता हूँ let's say मुझे वह color चाहिए I need that theme तो मैं जाओंगा package control पर यहाँ पर देख सकते हूँ so you have to first type install package पर आपको जाना है simple ठीक है इसको थोड़ा मैं center में लेका निकी कोशिस करता हूँ now you have to write material काईसाब आप देख सकते हूँ we have this material theme य ठीक है and the moment आप इस पर करते हो click यहाँ नीचा बहुत clearly देख सकते हो guys वो load हो रहा है ठीक है and once यह जब load हो जाएगा तो मैं आपको बताता हूँ कि फिर अब आप कैसे theme इसमें add कर सकते हो and मैं कौन सा theme उसकर रहा हो मैं आपको बताऊंगा all right guys आप देख सकते हो यह completely install हो all right now we have multiple options guys देखो जैसे जैसे मैं नीचे करूँगा एक second यहाँ पर आप देख सकते हो guys यह color change हो गया है and मैं एक चीज़ जो बताना चारा था that is guys यहाँ पर देखे मैं नीचे चलता हूँ सबसे top पर में लिखूंगा material all right guys आप देख सकते हो material theme sublime material theme darker and enter this is it guys तो आप देख सक इन्हों properly कर दो close and then again open करो ताकि वो properly set हो चुका हो all right guys तो I hope आपको पता चल गया कि theme कैसे install करना है right and मेरा कौन सा personal theme ही जो मैं यूज कर रहा हूँ I think guys आपको पता चल चुका होगा कि remove package क्या होता है and then install package कैसे करना है now color scheme and then कौन सा font में यूज कर रहा मैं आपको बतातो देख सकते हो यह जो यह है default जो sublime use करता है default हमें default से कुछ लेना देना नहीं यहाँ पर आप देख सकती है user इसको में zoom कर देता हूँ and this is it guys आप देख सकते हो कि जो मैं font face use कर रहा हूँ that is Fira code मैंने आपको already बता है simply Fira code को कीजे install कहां से Google font से जी हाँ guys यहाँ पर आपको जाना है simply Google font पर आपको जाना है इस तरह किसे ठीक है Google fonts पर आप जाएगे simply सहाल है कि मैंने और इसको पर वीडियो बना चुका था लेकिन फिर भी मैं आपको बताना चाहूंगा Fira code यहाँ पे आप देख सकते हूँ we have this Fira code आप इन वे से किसी को भी ट्राइ कर सकते हूँ simply guys आपको क सामने यह आ चुका है simply आप देख सकते हूँ and right click ठीक है इसको आप करीजिए open and यहाँ पर आपको क्लिक कर देना install पे and that and the moment जब आप कर दो कि install तो guys वो install हुई चुका है right फिर आपको क्या करना है simply यह वाला जो पार्ट देखना top पे इसको करो copy and यहाँ पर आना जो मैंने आपको बता है right कि custom font कैसे change करना है उसके लिए preferences पे and then setting पे जब आओगे तो simply यह जो आपको font face दिखता है यहाँ पर आके आपको उसको paste कर देना आपका जो भी हो आप paste कर सकते हो let's see guys मेरे पास already बहुत सारे भरे पड़े है उन्हों मेरे PC पे मैं फिर भी चेंज करके आपक इंस्ट्रॉल कर चुक है and the moment में यहाँ पे जाओंगा controls and control s करता हो and boom guys आप clearly देख सकते हूं इस मेरा जो font वो चेंज हो चुक है control back करता हूं again control s save करता हूं and again it's change तो guys हमने theme देखा हमने देखा हमने देखा हम कॉंसा font face यूज करते है and कैसे custom theme and then font face को हम चेंज कर सकते all right now दूसरा सबसे ज्यादे important है that is your color scheme and आप बहुत clearly देख सकते हूं में कॉंसा color scheme यूज कर रहा हूं and that is आप देख सकते हूं default monokai.tm theme तो में बाता हूं again फिर से preferences बहत क्लेरी आप देख सकते हूं we have this color scheme तो में यूज करो monokai right simply guys आपको लिखना है matte realistry कि से ठीक है आप मैं कुछ changes करूंगा and आप खुद नीचे comment करना कि आपको कौंसा पसंद है तो में बाताना चाहूंगा कि जो में यूज करता हूं यह भी बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है कि एकदम पॉफेक्ट लेकिन उपर नीचे ब्लैक के साथ यह मैच नहीं कर रहा है आप देख सकते हूं कि मेरा तरह यहां पर यहां पर लिखा था में बताना चाहूंगा उस समीछ बैने में ने रिम कर्दिया था आई मिन पैकेज जो मेने रिमोब कया था तो वह मेरा जो कॉस्तुम कलर स्किम थे ठाने यहां था भी चेंज हो गया ठाई देट स्वाई गाइस मैंने अब भी आपके सामने थीम दैन मेरा फॉंट का फेस दैन मैंने कलर स्कीम आपको इंस्टॉल करके दिखाए नाव गाइस यह जो पार्ट इसको आप इस तरी किसे कर दीजे डिलिट एंड वापस अपने सब्लैम टेक्स एडिटर पर आप आई है ठ वह दोनों मैच नहीं कर रहे होंगे आई अप्वियसली यह होता है तो गाइस हम वह कैसे हो सकता है कि दोनों का कलर मैच हो लिकिन फिर भी गाइस मैं आपको बतातो दिखिए प्रेफ्रेंस पे मैं जाता हूं पैकेज कंट्रोल पर मैं चलता हूं यहां पर गाइस मी क्या कर है यह कलर हाइलेट जो मैं आपको बताने वालों थुई देर में ठीके दन वेफ सेस फॉर्मेट फाइल आइकेंस एस्टेमल ब्यूटिफाय मेटरियल थीम ऊसे नेक्स्ट पैकेज कंट्रोल प्येश्पी फॉर्मेटर रें ग्लोव साइड बार एन्हांसमेंट और गैस्ट अपको दिखाए देगा एंदी मुमेंट आपका फोकस साइड बार से हडिया यह आटमेटिक हैड़ हो जाएगा तो जो इससे मेरे वीडियो में अभी आपने देखा होगा थूज देर पहले खुद इसी वीडियो में यह आटमेटिक हाइड हो गया था So because of this plugin, that is your sidebar hider, okay, and then we have a sync sidebar background, this is the most important plugins, believe me guys, क्योंकि वले ही आप theme set कर लो, color scheme set कर लो, you know, font को set कर लो, जो कुछ भी apply होता है, वो आपका जो official page, I mean, जो जहाँ पर edit कर रहे हो, code लिख रहे हो, सिर्प वहाँ पर change होता है, हमारा ये जो sidebar है, वो जो default theme के साथ जो background आता है, वो उसी में ही चिपका रहता है, so if you want, कि आपका जो sidebar का background color है, and आपका जो editor जहाँ पर आप actual code लिख रहे हो, उसका जो background color है, दोनों sync रहे, दोनों same रहे, then guys, you need sync, sidebar, background, simple, theme है, theme programmer, theme, basically, सारे theme है, web font, and this is it guys, इतने use custom free font for your project, so guys, इतने ही plugin से जिसको मैंने install कर रहा है, and ये कहीं से मैंने guys, you know, third party plugin से ऐसा कुछ नहीं है, सब के साब आपको simply install package पर जाना है, ये सब के साब आपको मिल जाएंगे, and guys, ये color highlighter बहुत जादे important है, इसको एक बार आपने कर लिया, install, ठीक, color, highlight, तो इसका best part में बता आता हो, देखो guys, मैंने आपको starting में बता है था, let's go with this color, and comma hit करता हो, guys, आप देख सकते हो, मुझे दिखाई दे रहा है, and उपर जो है, suppose ये मेरा background color वापस, and let's go with triple app, and boom, guys, अब आप देख सकते हो, मुझे वो white color दिखाई दे रहा है, again, let's go with color, and see guys, क्या होता है, यहापे options मुझे मिलने रहा है, लेकिन मैं चलता हूँ pink, all right, मुझे pink है, वैसी, अगर मैं चलता हूँ yellow, तो So guys, मुझे green मिल रहा है, so यह जो color highlight है, यह बहुत ही best है, क्योंकि BS code editor पर by default हमें पता चलता है, कि हम कौन से color को select कर रहे, but in sublime text editor वो हमें नहीं मिलता है, but now we have that plugin, जो just मैं आपको दिखा है color highlight, okay, so guys, this is it, आज इस video के लितना ही, आप देख सकते हो guys, यह बहुत awesome है, बहुत मज़ा आने वाला है, एक second यह जो columns layout में single कर देता हूँ, so guys, आप खुद देख सकते हो, कितना awesome दिखाई दे रहे, and the best party है, आपको अगर F11 प्रेस कर दोगे, तो guys, जो extra space रहता है bottom में, sublime, प्योर आप अपना code यूस कर सकते हो, and हाँ, एक और चीज़ जाते जाते में बता होना चाहूंगा, if you want, यह sidebar अगर automatic height नहीं होता है, तो control, shift, alt, and then tick, boom guys, कैसा लागा, now आप सिर्फ और सिर्फ आप अपने code editor पे ध्यान देना, and code करना, and believe me guys, जहां पे आप काम कर रहे हो, अगर वो एकदम sub, and वो वैसा दिख रहा है, जैसा चाहते हो, तो guys, वहां पे आप बहुत अपना best काम देने वाले हो, अपना best काम करने आले हो, right, so this is it, guys, I hope आपको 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 पसंद आओगा, and आपको सारे doubt के लिए रोगे होंगे कि मैं कौनसा color scheme use कर रहा, मैंने कौनसा theme use किया हूआ, कितने plugins है, और क्या-क्या है, क्या-क्या नहीं है, All our guys, so this is it and I really hope आपको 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 पसंद आपका आपको आपको मैं में बताना चाहूँगा, please, इस वीडियो का अपने सभी दोस्तों को on every social networking sites and then messenger में शेर जरू कर दिजगा, like we have Facebook, Instagram, Twitter and the most important is, Whatsapp के group में, right, All our guys, so आज इस वीडियो को आपको आपको को सब्सक्राइब निक है प्लीज गैस सब्सक्राइब कर लिजेगा राइट साइड में एक रड़ कलर का बैल आइक इन एक घंड़ी दिखाए देगा हिट किजे क्लिक किजे ताकि आप डेली ऐसे औसे वीडियो को मिस ना करें कुछ भी डाव्ट हो तो बे फिकलों के नीचे कमेंट कीजे मैं की जरूर हेल्प करूंगा सो ते देन गाइस थैंक यू सो मच टेक क्या